सो हे एवियंस, मैं VIAM, होप करते हैं आप लोग बढ़िया होंगे यार। तो गाइस आज Video में बात करने वाले जितने भी बच्चे allahabad university में लॉ के लिए फॉर्म भरे हैं, ठीक है, उनके लिए काफी महत्वपूर्ण Video है, ठीक है। जो जो बच्चे BA LLB और LLB के लिए भी भरे हैं उनके लिए तो खास तौर पे उन्हीं के लिए Video बनाई गई है, ठीक है। तो Video को पूरा फुल एंड तक देखिए क्योंकि आपको इस Video में बहुत सारी जानकारियां आपको मिलने वाली है, ठीक है। तो चलिए Video को शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। allahabad विश्वविद्यालय एवं संघटक कॉलेजों में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया जारी है, जैसा आपको पता भी है। अब तक सबसे अधिक पंजीकरण एवं आवेदन विधिक पाठ्यक्रम में हुए हैं, ठीक है, यानी लॉ के लिए सबसे ज्यादा फॉर्म भरे जा रहे हैं। अभी तक एक Seat के सापेक्ष करीब आठ अभ्यर्थियों ने दावेदारी की, मतलब कि एक Seat पे आठ बच्चों की लड़ाई होगी और आठ में से किसी एक को ही Seat मिलेगी, ठीक है। आवेदन की अंतिम तिथि तीन अक्टूबर थी, ठीक है, जैसा आपको पता है कि तीन तक था, लेकिन प्रवेश प्रकोष्ठक के निर्देशक प्रोफेसर I R Siddiqui ने सात अक्टूबर तक आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ा दी है, ठीक है। allahabad university ने सात तक कर दिया है, सब तो आपको पता है, सब फालतू न्यूज है, ठीक है। अब मुद्दे की बात आने शुरू हो रही है। allahabad विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से जारी ब्रोशर के अनुसार विधि कोर्स के अंतर्गत इस बार LLB में एक हजार एक सौ पच्चीस और BA LLB में चार सौ पचास सीटों पर प्रवेश होना है, ठीक है, यानी एक हजार पाँच सौ पचहत्तर सीटों के सापेक्ष अब तक पंद्रह हजार पाँच सौ इक्यावन अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा है और इतने ही बच्चे जो है एलिजिबल हो गए एंट्रेंस एग्जाम देने के लिए, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्या न्यूज निकल के आ रही है। allahabad विश्वविद्यालय के अतिरिक्त सीएमपी एडीसी में LLB तीन वर्षीय कोर्स की पढ़ाई होती है। तीनों जगह तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ पचहत्तर सीटों पर अलग अलग प्रवेश होगा, यानी कि एक तो मेन कैंपस हुआ, एक सीएमपी हुआ और एक एडीसी, इन तीनों कॉलेज में जो है LLB का कोर्स होता है, ठीक है, और तीन सौ पचहत्तर सीटें हैं। वहीं BA LLB के लिए allahabad विश्वविद्यालय और सीएमपी में एक सौ पचास, एक सौ पचास सीटों पर प्रवेश होगा। वहीं S S Khanna girls degree college और ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज में पचहत्तर पचहत्तर सीटें तय की गई हैं, ठीक है। अब आइए बात कर लेते हैं कि LLB के जो क्वेश्चन कैसे आने वाले हैं, ठीक है। तो कुछ चेंजेस भी हुए हैं इस बार, तो आइए देखते हैं वो क्या चेंजेस हुए और पूरा डिटेल में आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है। LLB में जो है तीन पार्ट में आपका पेपर होगा, ठीक है। एंट्रेंस एग्जाम जो पेपर होगा allahabad university का वो तीन पार्ट में होगा, ठीक है, और एक सौ पचास क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। आइए देख लेते हैं थोड़ा डिटेल में और इसके बारे में। LLB प्रवेश परीक्षा में तीन पार्ट में एक सौ पचास प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके लिए दो घंटे का समय नियत है। प्रत्येक प्रश्न दो दो अंक के होंगे। इसमें फर्स्ट सेक्शन में क से हिंदी परिज्ञान के पच्चीस प्रश्न होंगे, अंग्रेजी भाषा के पच्चीस प्रश्न होंगे, ठीक है, यानी कि हिंदी के पच्चीस क्वेश्चन, इंग्लिश के पच्चीस क्वेश्चन, और पार्ट टू में जो है आपका सामान्य अभिज्ञान यानी कि साइंस रिलेटेड आपके क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और वहीं हम लोग बात करें मेंटल एबिलिटी और रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे, ठीक है, उसके पच्चीस क्वेश्चन होंगे। और वहीं हम लोग बात करें लीगल एप्टीट्यूड के आपके पच्चीस प्रश्न होंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया एंट्रेंस एग्जाम का जो पेपर होगा वो मॉड्यूल, ठीक है। अब बात करते हैं इसी प्रकार BA LLB में तीन पार्ट में एक सौ पचास प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके लिए दो घंटे का समय निर्धारित किया गया है। प्रत्येक प्रश्न दो दो अंक के होंगे। इसमें प्रथम पार्ट में हिंदी से पच्चीस क्वेश्चन, इंग्लिश से 25 क्वेश्चन और पार्ट टू में जो है सामान्य अध्ययन यानी कि जनरल अवेयरनेस से 50 क्वेश्चन होंगे। वहीं पार्ट थ्री में जो है आपका मेंटल एबिलिटी से 25 क्वेश्चन पूछेगा और लीगल एप्टीट्यूड से भी आपके 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये तो निकल के आ गया है, पर आपका लेटेस्ट जो इन्फॉर्मेशन थी allahabad university से निकल के आ रही थी, मैं आपको बता दिया कि ये आपका जो है लॉ का पूरा मॉड्यूल तैयार हो चुका है, ठीक है। इसी बेसिस पे आपका एंट्रेंस एग्जाम लिया जाएगा और पूरा आपकी तैयारी इसी पे होनी भी चाहिए, ठीक है। तो कोई भी आपकी प्रॉब्लम होगी, ठीक है, लॉ से रिलेटेड, मैं भी एक लॉ का स्टूडेंट ही हूँ, तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम लॉ से आएगी तो मुझे कमेंट कर देना, मैं रिप्लाई जो है लॉ वालों के लिए खास तौर पे देता ही हूँ, ठीक है। Video को पसंद आई गाइस तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब, क्योंकि आपको इस तरीके के कंटेंट हमारे चैनल पर मिलते रहेंगे, जिससे आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगा कि आप सक्सेस को जो है अचीव कर पाओगे, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल का नया स्लोगन भी आ चुका है, नाम तो आपने सुन लिया होगा, नहीं देखा तो आप चैनल पर जाकर विजिट करके आप देख सकते हो, ठीक है। तो Video को बस एंड करते हैं, मिलते हैं आपको अगली नई किसी इन्फॉर्मेशन Video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।